दोस्तों आप सभी का स्वागत है आप मेरे YouTube channel पे। आज मैं आपको Ms Word के अंदर Complete Page Layout की सारी फॉर्मेटिंग सिखाने जा रहा हूँ। कुछ ट्रिक्स ऐसे बताना जा रहा हूँ जिसके अकॉर्डिंग आप अपने पेज को प्रॉपर तरीके से सेट कर सकते हो, पेज के साइड में बॉर्डर्स अप्लाई कर सकते हो और प्रॉपर अपने पेज को आप एडजस्ट कर सकते हो एज ए प्रोफेशनली। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, विंडो are के साथ विन वर्ड खोलना है आपको। अभी जो मेरे पास कंप्यूटर में विन वर्ड है, हम 2010 पे काम कर रहे हैं। 2007 पे भी आपका काम सेम ही होगा। इसके अलावा जितने भी एडवांस वर्जन है उस पर आपका सारा का सारा काम सेम होगा, थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है। सबसे पहले हमारे पास Page Layout पे क्लिक करेंगे। Page Layout पे क्लिक करने के बाद सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो होता है हमारे पास थीम्स। तो आप सबसे पहले पेज के अंदर पर कुछ टाइप कर लोगे पैराग्राफ। उसके बाद आपको पेज कलर के अंदर यहाँ से कोई भी एक लाइटिंग कलर फिल कर देना है। ध्यान रखना पेज कलर में लाइटिंग कलर ही फिल करना है फिलहाल। अभी अभी मैं आपको थीम्स बताने वाला हूँ। थीम्स आप लोगों को पता होगा किसको बोलते हैं हम थीम्स। जब भी आप फ़ोन के अंदर कोई थीम चेंज करते हो तो उसकी स्टाइल ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती है। इसी तरीके से आप कंप्यूटर के अंदर थीम सेलेक्ट करते हो तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे देख रहे हो स्टाइल चेंज हो रही है, कलर चेंज हो रहा है आपका और टेक्स्ट का स्टाइल चेंज हो जा रहा है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको थीम लेना है। ये होता है ओनली कलर। यहाँ से बने बनाए कलर्स आ रहे हैं, आप यहाँ से कलर चूज करोगे तो पूरे बैकग्राउंड का कलर आपका चेंज होगा। इसके अंदर टेक्स्ट का कलर, टेक्स्ट के स्टाइल चेंज नहीं होती। फॉन्ट, ये ओनली फॉन्ट स्टाइल को चेंज करेगा, इसमें आपका बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं होगा। ठीक है, ये इफेक्ट है। ये इफेक्ट कब यूज होते हैं हमारे, जब मैं यहाँ से कोई भी एक थीम को सेलेक्ट कर लूँगा तो मेरा इफेक्ट ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अगर मैं यहाँ से थीम लेता हूँ कैलेट्री, इफेक्ट में गई यहाँ, तो यहाँ पे ऑलरेडी क्लैरिटी सेलेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है मार्जिन। किसको बोलते हैं मार्जिन? आप लोग देख रहे हो पेज के टॉप में स्पेस है, राइट में स्पेस है, लेफ्ट में स्पेस है और बॉटम में भी हमारे पास स्पेस होता है। इसको मार्जिन एरिया बोला जाता है, जो हमारे रूलर के बेस पे काम करते हैं। तो डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप अपने पेज के अंदर कितना मार्जिन रखना चाहते हो। तो मैंने ये पैराग्राफ सेलेक्ट किया, कॉपी किया और जस्ट इसी के नीचे मैंने इसको पेस्ट करा दी, जिससे मेरे पेज के अंदर पैराग्राफ ज़्यादा हो सके। ये मेरा पूरा का पूरा एक Complete Page कंप्लीट भर चुका है। अब मैं आपको सिखाता हूँ मार्जिन। अभी मेरे को जो मार्जिन है इतना नहीं रखना पेज में, तो आप मार्जिन में जाना, नॉर्मल बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास नॉर्मल होता है, जिसमें top left right bottom all side से हमारे पास वन का स्पेस होता है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मेरे पास स्पेस कम हो तो हम यहाँ पे नैरो करते हैं 0.5, ऑल साइड से 0.5 का स्पेस होगा और मेरे पास देखो नीचे स्पेस बच चुका है। मैं कम से कम एक पैराग्राफ और टाइप कर सकता हूँ नीचे, देखो, ठीक है। तो ये होता है हमारे पास मार्जिन का काम। लेकिन आप चाहते हो नहीं मुझको लेफ्ट साइड से मार्जिन रखना है लेकिन राइट से मार्जिन नहीं रखना, तो आप मार्जिन में जाइए, कस्टम मार्जिन, यहाँ पे आपको क्या करना है, लेफ्ट में मुझे रखना है वन से, बाकी ऑल साइड से जीरो पॉइंट फाइव। तो मैंने यहाँ पे वन टाइप किया, देन ओके। अब देखो आपका लेफ्ट वन मार्जिन रहेगा, बाकी ऑल साइड से आपके पास जीरो पॉइंट फाइव का होगा। आप चाहते हो मेरे को टॉप में भी मार्जिन छोड़ना है तो आप मार्जिन में जाइए वापस, कस्टम मार्जिन टॉप मेरे को रखना है वन, तो वन लिखेंगे, देन ओके, ठीक है। अब ये पेज नीचे जंप क्यों कर गया, क्योंकि मेरा कर्सर नीचे था, तो मैंने बैक स्पेस से बैक करा, तो ये देखो ऊपर ही मार्जिन हो गया वन का, लेफ्ट में ही मार्जिन हो गया वन का, राइट में हमारे पास मार्जिन जीरो पॉइंट फाइव है और बॉटम में ही मैंने जीरो पॉइंट फाइव रखा हुआ है। तो ये आपका मार्जिन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे और भी दिखा रखे हैं, लास्ट कस्टम सेटिंग क्या थी, नॉर्मल क्या है, नैरो क्या है, मॉडरेट में क्या रखा हुआ है, वाइड में क्या है, मिरर में क्या है, ऑफिस 2003 डिफ़ॉल्ट सेटिंग क्या है इसकी। कस्टम मार्जिन मैंने बता ही दिया आपको कि किस तरीके से आप सेट करोगे इसको। प्रोटेट ये मैं आपको आगे बताऊंगा, आगे ओरिएंटेशन है हमारे पास, यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। मैं इसको बैक कर देता हूँ। अब हम जाते हैं यहाँ पे ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन के अंदर दो होते हैं हमारे पास, एक होता है प्रोटेट, दूसरा होता है लैंडस्केप। अभी जो मेरा ये पेज है प्रोटेट में, जिसकी हाइट ज़्यादा होती है, विड्थ कम होती है। लेकिन अगर मैं इसको लैंडस्केप में कर देता हूँ तो उसकी हाइट कम हो जाएगी और उसकी विड्थ बड़ी हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपके पास लैंडस्केप में, यहाँ पे गए प्रोटेक्ट कर लेते हैं वापस। नेक्स्ट आता है हमारे पास साइज। दो ही होते हैं आपके पास ओरिएंटेशन के अंदर। कभी भी किसी भी चीज़ के अंदर अगर आप किसी भी सॉफ्टवेयर में अगर आप पेज निकालते हो तो दो ही फॉर्मेट में आपके पेज होते हैं, प्रोटेट एंड लैंडस्केप, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, या फिर आप हॉरिजॉन्टली बोल सकते हो उस चीज़ को, लैंडस्केप को। साइज जब भी आप प्रिंट आउट निकालते हो तो आपका पेपर का साइज़ क्या होता है हमारा, बाय डिफ़ॉल्ट ए फोर होता है। तो आप यहाँ से ए फोर की सेटिंग कर सकते हो। अगर आपको ए थ्री की शीट निकालनी है तो ए थ्री पे क्लिक करोगे तो पेज आपका ए थ्री के फॉर्मेट में तैयार हो जाएगा, ठीक है। लेटर करोगे तो ये आपका ए फोर का ही साइज़ होता है जो हमारी नोटबुक वगैरह के अंदर होती है। तो ये आपके पास क्या है, पेज के साइज़ है। तो यहाँ पे मोर साइज बता रखे हैं, लेटर में लेना है, टाइप टेबल लीड के अंदर लेना है, लीगल्स में है, एग्जीक्यूटिव में है, ई थ्री में है, किस फॉर्मेट में आप प्रिंट आउट करना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग हाइट और विड्थ सेट हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है कॉलम। कॉलम का यूज क्या होता है हमारे पास, कॉलम का काम होता है एक ही पेज को हम टू कॉलम्स में, थ्री कॉलम में डिवाइड कर सकते हो। तो यहाँ पे कॉलम में आके मैंने टू पे क्लिक किया तो मेरे पास देख रहे हो एक दो, दो कॉलम बन के तैयार हो चुके हैं। जैसे न्यूज़पेपर मैगजीन्स के अंदर हमारे पास कॉलम्स होते हैं, अलग अलग पैराग्राफ लिखे होते हैं उसके अंदर। तो आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग आप कॉलम को एडजस्ट कर सकते हो। थ्री चाहिए तो आप थ्री पे क्लिक करोगे, आपके पास थ्री आ जाएगा। आपको नेक्स्ट कॉलम में जाना है तो कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाओगे तो आप नेक्स्ट कॉलम में पहुँच जाओगे। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास आता है, अगर आपको थ्री कॉलम से ज़्यादा चाहिए तो आपको जाना है मोर कॉलम्स में। यहाँ पे ऑप्शन पूछा जा रहा है नंबर ऑफ कॉलम, आप नंबर ऑफ कॉलम लिखोगे फोर तो आपके फोर कॉलम बन के तैयार हो जाएंगे, एक दो तीन और चार। आप चाहते हो मेरे को पांच कॉलम चाहिए तो आप यहाँ पे फाइव लिखोगे तो आपके फाइव कॉलम बन के तैयार हो जाएंगे। ठीक है, लेफ्ट का काम होता है सिर्फ लेफ्ट कॉलम को शो कराएगा, और मैं राइट कर देता हूँ तो सिर्फ राइट कॉलम को ही वो डिस्प्ले करेगा। कोई भी कॉलम नहीं चाहिए तो यहाँ से वन कर दो, आपका सिंपल एक ही कॉलम डिस्प्ले करेगा। ब्रेक मैं आपको Insert Tab के अंदर बता चुका हूँ ब्रेक का काम होता क्या है, पेज को ब्रेक करना। अब मान लो पहले पेज में मुझे अब कुछ भी नहीं लिखना, अब इस पेज में मुझे कुछ टाइप नहीं करना, मुझे एक नीचे पेज चाहिए, तो आपको क्या करना है, ब्रेक पे जाना है, पेज पे क्लिक कर दोगे तो नीचे एक और पेज आपके पास इंसर्ट हो जाएगा। कंट्रोल प्लस एंटर मैंने इसका शॉर्टकट की भी बताया था आप लोगों को, तो आपका जो पेज होगा वो ब्रेक हो जाएगा। नेक्स्ट इसी में और भी ऑप्शन है, वो है हमारे पास कॉलम। कॉलम का काम क्या होता है, जहाँ पे मैं कर्सर रखूँगा उसके नीचे का जितना पैराग्राफ है वो नेक्स्ट पेज पे जंप कर जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास इसी में ऑप्शन दे रखा है टेक्स्ट रैपिंग। जहाँ पे मैं कर्सर रखूँगा वहाँ से जो पैराग्राफ है नेक्स्ट लाइन से स्टार्ट होगा, ये पेज को ब्रेक नहीं करेगा, ये नेक्स्ट लाइन के लिए है, आपका ध्यान रखना। ठीक है, इस तरीके से आप इसको नेक्स्ट लाइन के अंदर जंप करा सकते हो। नेक्स्ट आता है लाइन नंबर्स। लाइन नंबर्स का यूज़ किया है हमारे पास। लाइन नंबर्स का काम होता है, अगर मैंने इसको कंटिन्यूस कर दिया तो कंटिन्यू का काम होता है जितने टाइम मैं एंटर प्रेस करूंगा हमें लाइन की नंबरिंग काउंट करके डिस्प्ले करेगा कि मैं कितनी लाइन टाइप कर चुका हूँ। मेरा कॉलम में डिवाइड था, पहले इसको वन कर लेता हूँ, ये देखो। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे आता है रिस्टार्ट ईच पेज। इसका मतलब ये है कि हर पेज से ये रिस्टार्ट होगा, वन टू थ्री से काउंटिंग इसकी स्टार्ट होगी। जैसे मेरा पहला पेज जंप हो जाएगा तो वापस ये रिस्टार्ट हो जाएगा, देखो हो रहा है यहाँ पे। तो ये होता है हमारे पास रिस्टार्ट का काम। नेक्स्ट हमारे पास आता है हाइपन एंसेंस। ये मेरे पास पैराग्राफ है, लास्ट के वर्ड कभी कभार हमारे पास काफ़ी बड़े होते हैं तो हम क्या करते हैं उसको एडजस्ट करते हैं। हाफ वर्ड ऊपर लिख के डैश लगाते हैं, हाफ वर्ड हम नीचे लिख देते हैं। तो अगर मैं हाइपन्स लगा देता हूँ कंप्यूटर के अंदर तो इस तरीके से पूरा का पूरा वर्ड वो नहीं भी आता तो फिर भी वो डैश का साइन लगा के हमें पूरा वर्ड वो डिस्प्ले करा सकता है। ठीक है, अगर मैं इसको कंटिन्यू कर ऑटोमेटिक कर देता हूँ तो मैनुअली में हमें डिस्प्ले कराएगा किस वर्ड के अंदर हमारा हाइपन्स लगा हुआ है। नेक्स्ट आता है हमारे पास, और नहीं है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास इसके अंदर आता है वाटरमार्क। किसको बोलते हैं वाटरमार्क? पेज के बैकग्राउंड में अगर आपको कोई वाटरमार्क लगाना हो, इंस्टीट्यूट का, स्कूल का, ऑफिस का, लेटर हेड में हमने देखा होगा वाटरमार्क लगे हुए होते हैं, तो वाटरमार्क में जाना, यहाँ से कोई भी एक वाटरमार्क सेलेक्ट कर लेना, इस तरीके से आपका वाटरमार्क डिस्प्ले हो जाएगा। काफ़ी लाइट आ रहा है तो आप वाटरमार्क में जाओ, कस्टम वाटरमार्क में जाओ, आप यहाँ से लिख भी सकते हो किस नाम से बना रहे हो। मैंने यहाँ लिखा पीहू कंप्यूटर सेंटर। कलर आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो, देन अप्लाई, काफ़ी लाइट में आ जाएगा। अब आप चाहते हो इसको मैं मूव करना, अपने अकॉर्डिंग अरेंज करना, तो टॉप में डबल क्लिक करना, हेडर खुलेगा और इस पर क्लिक करना ऑब्जेक्ट पे। अब इसको अपने अकॉर्डिंग आप रोटेशन दे सकते हो आप, ठीक है, जितना आप देना चाहते हो। ये होता है हमारे पास वाटरमार्क का यूज। इसी तरीके से अगर आपको कोई पिक्चर लगाना हो तो कस्टम में जाना, यहाँ पे लिखा होगा हमारे पास पिक्चर वाटरमार्क, सेलेक्ट पिक्चर, यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना आप, then insert, then apply. Picture काफ़ी लाइट आ रही है हमारे पास, अगर मैं वॉश आउट कर देता हूँ तो पिक्चर मेरी डार्क हो जाएगी। स्केल, स्केल का काम किया, मैं अपने अकॉर्डिंग कितना फिट करना चाहता हूँ पेज में फ़ोटो को, तो आप यहाँ से स्केलिंग सेट कर सकते हो। जैसे मैंने अभी आपको हेडर के अकॉर्डिंग बताया, ऐसे आप यहाँ पर भी कर सकते हो, क्लिक करके अपने अकॉर्डिंग आप अरेंज कर सकते हो फोटो जितना आप करना चाहते हो, फिर देन क्लोज। ठीक है, तो ये होता है आपके पास वाटरमार्क। नहीं लगाना आपको वाटरमार्क तो यहाँ पे जा करके वापस रिमूव। पेज कलर, पूरे पेज के अंदर अगर आपको कोई भी कलर डालना है तो आप यहाँ से कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हो, चाहे आप यहाँ पे लाइट कलर सेलेक्ट करो, चाहे डार्क कलर सेलेक्ट करो, जो आपको पेज में रखना है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे हमारे पास प्लेन कलर ही, सिंपल कलर ही डिस्प्ले कर रहा है, लेकिन अगर मैं फिल इफेक्ट के अंदर जाता हूँ तो फिल इफेक्ट के अंदर चार स्टाइल है मेरे पास अलग अलग, ग्रेडियंट है, टेक्सचर है, पैटर्न है, पिक्चर्स है। तो मैं फर्स्ट ग्रेडियंट का यूज़ करके बताता हूँ। ग्रेडियंट हमेशा टू कलर्स पे काम करता है, तो मैंने यहाँ से लिया टू कलर्स, कलर वन को चूज़ किया, देन कलर टू को चूज़ किया, यहाँ पे स्टाइल आ गई हमारे पास, मैंने स्टाइल लिया, देन ओके।
ये आपका पेज के बैकग्राउंड का कलर सेट हो चुका है। फिल इफेक्ट में गए, यहाँ पे स्टाइल है, वर्टिकली में चाहिए, डायगोनल अप में चाहिए, डाउन में चाहिए, फ्रॉम कॉर्नर में चाहिए, फ्रॉम सेंटर में चाहिए, आप अपने अकॉर्डिंग, जैसे मैंने यहाँ से लिया फ्रॉम कॉर्नर का टॉप, देन क्लिक, इस तरीके से डिस्प्ले होके आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास में आता है टेक्सचर। पेज के बैकग्राउंड में कोई टेक्सचर लगाना हो, select any texture then okay, page के बैकग्राउंड में आप इस तरीके से टेक्सचर का यूज कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट इसमें हमारे पास ऑप्शन आता है पैटर्न। आपको खुद का पैटर्न तैयार करना हो कलर्स के बेस पे, आप यहाँ से कलर्स सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पे पैटर्न आ गया है, क्लिक देन ओके, आपका यहाँ से पैटर्न बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे गए, पिक्चर आप चाहते हो पूरे पेज में पिक्चर लगाना तो पेज पिक्चर को सिलेक्ट करो, देन ओके, पूरे बैकग्राउंड के अंदर ही पिक्चर हमारा सेट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको कुछ नहीं लगाना तो नो कलर करके आप इसको रिमूव भी कर सकते हो। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है पेज बॉर्डर। अगर आपको पेज के अंदर कोई भी बॉर्डर अप्लाई करना है तो पेज बॉर्डर में गए, पहले मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट मार्जिन जो है हमारा नॉर्मल सेट कर देता हूँ। पेज बॉर्डर में गए, यहाँ पे हमारे पास बॉर्डर की स्टाइल्स आ रही हैं, आप यहाँ से कोई भी एक बॉर्डर चूज़ कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ से ये स्टाइल ले लेता हूँ, बॉर्डर की विथ में थोड़ी सी मोटी, इसकी लिमिट इतनी है तो मैं यहाँ से दूसरा बॉर्डर चूज़ कर लेता हूँ, इसकी स्टाइल लेते हैं। यहाँ से मैंने इसका कलर सेलेक्ट कर लिया, देन ओके। इस तरीके से आप बॉर्डर अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी सारे बॉर्डर्स हैं, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, जो आपको बॉर्डर लेना हो उस तरीके का आपका बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। नीचे हमारे पास ऑप्शन होता है आर्ट। आर्ट के अकॉर्डिंग, डिज़ाइन के अकॉर्डिंग अगर आपको पेज के बैकग्राउंड में कोई बॉर्डर लगाना हो तो आप बैकग्राउंड बॉर्डर को सिलेक्ट कर सकते हो, देन ओके। इसकी जो विथ आ रही है, साइज आ रही है, छोटी कर सकते हो यहाँ से विथ के अकॉर्डिंग, आपका यहाँ डिस्प्ले होगा, देन ओके। इस तरीके से आप बॉर्डर अप्लाई कर सकते हो पेज में। अभी एक पेज में अप्लाई नहीं होगा, ध्यान रखना, जितने भी आप पेजेस पे काम करोगे इसी डॉक्यूमेंट के अंदर हर पेज पे ऑटोमेटिकली ये बैकग्राउंड बॉर्डर हमारा अप्लाई हो जाएगा। इसी तरीके से जो मैंने पैराग्राफ लिखा है इसमें अगर मुझे बॉर्डर देना है तो पेज बॉर्डर में जाना, बॉर्डर के अंदर गए, यहाँ से बॉर्डर बॉक्स लिया, बॉर्डर की स्टाइल मैंने ली थ्री डॉटेड, देन तो इसके अंदर ये अप्लाई हो जाएगा। नहीं लगाना अगर मुझे तो मैं यहाँ जा कर के इसको नन कर दूंगा, देन ओके। तो हमारा पैराग्राफ बॉर्डर रिमूव हो जाएगा। ठीक है, अब मैं आपको इसके अंदर कुछ इंटरेस्टिंग सी चीज़ बना के दिखाता हूँ। जैसे मेरे पास ये है, मैंने यहाँ से इसके अंदर कोई कलर फिल कर दिया। अब मैंने इसके अंदर वाटर मार्क लगाया, वाटर मार्क में मैंने टाइप करा, ठीक है, यहाँ से मैंने इसको कलर कर लिया थोड़ा सा, देन अप्लाई, देन क्लोज। अब मुझे क्या करना है, यहाँ मैंने लिखा, इसको हम सेंटर में लेके गए, थोड़ा सा मैंने इसको इंक्रीज कर लिया, बोल्ड कर लिया, अंडरलाइन कर दिया। ठीक है, अंडरलाइन करने के बाद मैंने टेक्स्ट के अंदर कोई कलर डाल दिया, इटैलिक कर दिया, थोड़ा और इंक्रीज कर लिया हमने इसको। फिर मैंने यहाँ पे एक और लिखा, इंट्रोडक्शन ऑफ Page Layout. ठीक है, मैं इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ किस चीज़ के बारे में, Page Layout के बारे में। नीचे मैंने इसकी डेफिनेशन नहीं लिखी है, कहीं आप इसकी डेफिनेशन समझो। यहाँ से थोड़ा राइटिंग चेंज कर देता हूँ मैं, कलर थोड़ा और अट्रैक्टिव ले लेते हैं। तो इस तरीके से आप पेज का बॉर्डर अप्लाई कर सकते हो। इस तरीके से आप कोई भी डॉक्यूमेंट सेट कर सकते हो। मेरे को पिक्चर लगानी है तो मैं पिक्चर में गया, क्लिप आर्ट से सर्च कर लेता हूँ मैं पिक्चर, क्लिप आर्ट के अंदर गए, यहाँ से computer, then go click, then text wrapping in front, मैंने यहाँ से इस पिक्चर को मूव करा लिया, मैंने यहाँ से इस पिक्चर को इंसर्ट कराया, टेक्स्ट रैपिंग इन फ्रंट, मैंने इसको यहाँ सेट। तो देखा मैंने इस तरीके से एक Page Layout के थ्रू आपको एक पेज डिज़ाइन करके दिखाया। इस तरीके से आप कोई भी पेज डिज़ाइन कर सकते हो। अब जो मेरे पास ये मार्जिन एरिया ज़्यादा बचा हुआ है तो आप क्या कर सकते हो, Page Layout में जाना, पेज बॉर्डर के अंदर ऑप्शन में गए, अब यहाँ पे आ रहा है मार्जिन कितना रखना है, 24 है, मैं इसको क्या कर देता हूँ 15 15 15 एंड 15, देन ओके, देन ओके। तो हमारा क्या कर रहा है इसने 15 के बेस पे ये थोड़ा सा गैप कम कर दिया, 24 था, लेकिन आप पूरा चिपकाना चाहते हो तो इसको 1 करोगे, लेकिन पूरा मत चिपकाना, थोड़ा अजीब लगेगा, तो मैं यहाँ पे थोड़ा और कम कर लेता हूँ, 10 10 10 10, ऑल साइड से मैंने 10 का रखा मार्जिन इस तरीके से। तो इस तरीके से आपका पेज देखो, मैं प्रिंट प्रीव्यू दिखाता हूँ आपको।
ये देखो इस तरीके से आपके पास ये पेज डिस्प्ले करेगा। ठीक है, तो ये आपका Page Layout का पेज बॉर्डर तक का ऑप्शन था। यहाँ पे नेक्स्ट हमारे पास आता है पैराग्राफ इंडेंट। ये जो हमारा इंडेंट है ये रूलर के बेस पे काम करता है। जैसे मैं इस पैराग्राफ पे करके दिखाता हूँ आपको। मैंने इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करा, लेफ्ट का मतलब है ये लेफ्ट साइड वाला, राइट का मतलब है हमारा ये राइट साइड वाला, सॉरी लेफ्ट का मतलब हमारा ये है। तो लेफ्ट जैसे मैं लेफ्ट करूँगा तो हमारा ये शिफ्ट होता चला जाएगा। तो जितना आपको पैराग्राफ जहाँ से रखना है इसी तरीके से आप राइट में रख सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जीरो होता है, इन केस अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, कितना कम करना है मार्जिन, कितना बढ़ाना है। स्पेस, लाइनों के बीच में स्पेस कम करना है, जैसे अभी मैंने लिखे हुए इनके बीच में स्पेस ज़्यादा है, एंटर किया हुआ है, वैसे यहाँ पे जाकर के आप स्पेस कम कर सकते हो। ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट इतना हो। ऑटो करोगे, ऑटो में आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो था, अगर मैं यहाँ से बढ़ा देता हूँ तो ये हमारा स्पेस कम हुआ है, और बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से आप बढ़ा भी सकते हो, लेकिन हम इतना यूज़ नहीं करते बढ़ाने का। नेक्स्ट हमारे पास आता है पोजीशन, टेक्स्ट रैप। ये सब चीज़ें हमारे कब यूज होंगी, जब मैंने कोई पिक्चर्स सेलेक्ट की होंगी। तो पोजीशन ये आ रहा है हमारे पास टॉप के लेफ्ट, टॉप के सेंटर, टॉप के राइट, मिडल के लिए, ये हमारा बॉटम के लिए। ये सारी की सारी कमांड मैं Insert Tab में बता चुका हूँ। अगर आप लोगों ने मेरी Insert Tab वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को देखें, और इस सारी कमांड को मैंने प्रॉपर तरीके से स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को समझाया हुआ है। तो आप उस वीडियो पर जाएं और वहाँ पे मेरे इस वीडियो को देख करके ये सारी कमांड आप वहाँ पर सीख सकते हैं। Thank you very much.